नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में डिस्कस करने वाले हैं Ireda स्टॉक के बारे में। चूंकि Ireda stock last trading session पे लगभग 12 परसेंट की तेजी दिखाई है और पिछले फाइव डेज में देखेंगे तो ये ट्रेंड लगभग लगभग 30 परसेंट के आसपास का रहा है और टेक्निकली स्टॉक ने फोर मंथ में 250 परसेंट से भी ज़्यादा के रिटर्न दिए हैं। तो आगे के ट्रेंड और न्यूज को समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें और इसके तेजी के पीछे मिंट एडिटोरियल पे जो असित मनोहर जी ने एक एडिटोरियल लिखा है, इसमें तेजी के क्या कारण इन्होंने कहे यहाँ देखेंगे। Up trend after announcement of strong business. पहला चीज तो ये रहा था इस स्टॉक में कि इसके Q4 के अपडेट, जो इसके Q4 के अपडेट रहे वो काफी बेहतर रहा था। Q4 के अपडेट्स काफी बेहतर रहे जो प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया। और यहाँ टेक्निकली जो है 200 तक के लेवल्स एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं। फंड रेज 24,200 करोड़ की अनुमति मिली है और इसके सर्किट 5% से 20% रिवाइज होते हुए दिखे हैं। ये तीन बड़े कारण ही इस समय ट्रेंड होते दिख रहे हैं और यही कारण यहाँ भी देखेंगे। अगर आप देखें कि Ireda share जो है 253% फोर मंथ में दिखा है और इज दिस अपसाइड कैप्ड, क्या यहाँ कैप हो चुका है या और भी अपसाइड दिखेंगे, इसको लेकर के यहाँ भी देखेंगे तो फोर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है और यहाँ रियांक अरोरा टेक्निकल एनालिस्ट जो है वो एक्सपेक्ट कर रहा है कि स्टॉक में पहला 157 का रेजिस्टेंस वो तो बीत चुका है, अब एक्सपेक्ट किया जा रहा है 180, 85 और और सपोर्ट जोन 120 के आसपास का माना जा रहा है। आगे देखेंगे शीजू जी क्या कह रहे हैं, शीजू जी क्या कह रहे हैं, शीजू जी कह रहे हैं कि 215 तक के जोन दिख सकते हैं। यहां देखेंगे stock has retraced near term near term support 133 के लेवल्स की बात कर रहे हैं और एक्सपेक्टेशन target ये है, ये रेजिस्टेंस है ऑल टाइम हाई का, इसको कह रहे हैं 174.92 के लेवल्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अभिजीत जी क्या कह रहे हैं, अभिजीत जी कह रहे हैं कि 162 रेजिस्टेंस है और ये सपोर्ट है। आगे अपने target क्या दे रहे हैं, ये target तो कुछ दे ही नहीं रहे हैं, बस टाइम पास कर रहे हैं। मैं target आपको बताऊंगा। यहां देखें तो डिलीवरी बेटर दिख रही है स्टॉक की और जो टेक्निकल ट्रेंड है वो ट्रेंड भी देखेंगे तो बेटर ही दिख रहा है, बेटर डिलीवरी के साथ टेक्निकल ट्रेंड बेटर है। और जो अर्लियर सपोर्ट था इस सपोर्ट से ब्रेकआउट हुआ, ये ट्रेंड लाइन इसने ऑलरेडी ब्रेकआउट करा। अब हमने क्या कहा, पहला target जो हमारा है 178 के आसपास का हिट होते दिखा। अगर ये 180 के लेवल को रिस्पेक्ट करता है, इसके ऊपर सस्टेन करता है तो पोटेंशियल target 220, 340 और 500 तक के लेवल्स भी दिख सकते हैं। वीकनेस कब तक नहीं आएगी, जब तक मिनिमम ये जो लेवल दिख रहा है 158 के लेवल को ब्रेकडाउन नहीं करे तब तक स्टॉक बिल्कुल वीक नहीं होने वाला है।